नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि h rex 25 tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, h rex 25 tablet को कैसे लेना चाहिए और h rex tablet की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि h rex tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। एच रेक्स एक ब्रांड नेम है। h rex tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन हाइड्रोक्सीजाइन 25 एम जी होता है। h rex tablet एक एंटीहिस्टामिन ड्रग क्लास की दवा है। h rex tablet का उपयोग त्वचा पर रैशेस होने पर और त्वचा पर खुजली होने पर h rex tablet का उपयोग किया जाता है। डॉक्टर क्रोनिक अर्टिकेरिया होने पर यानी त्वचा पर पुरानी खुजली की समस्या होने पर भी h rex tablet को लेने की सलाह दे सकता है। मधुमक्खी या किसी अन्य कम जहरीले जानवर के काटने की वजह से हुई त्वचा पर रैशेस, सूजन और खुजली को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर h rex tablet को लेने की सलाह दे सकता है। h rex tablet को लेने के बाद नींद अधिक आती है, इसलिए डॉक्टर h rex tablet को एंजाइटी यानी चिंता को दूर करने के लिए भी h rex tablet को लेने की सलाह दे सकता है। इसके अलावा डॉक्टर सर्दी जुकाम, नजला और एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए भी h rex tablet को लेने की सलाह दे सकता है। सर्दी जुकाम, एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, आंखों से पानी आना, आंख, नाक या गले में खुजली होना, छींक आना और शरीर पर कहीं खुजली होने पर आदि लक्षणों से राहत पाने के लिए भी h rex tablet का उपयोग किया जाता है। Side effects की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में h rex tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में h rex tablet की वजह से कुछ side effects हो सकते हैं, जैसे मुंह में सूखापन होना, सिरदर्द होना, शरीर में थकान व सुस्ती होना, नींद अधिक आना, नाक से खून आना, चक्कर आना और कब्ज होना आदि side effects h rex tablet की वजह से हो सकते हैं। h rex tablet को लेने के बाद नींद अधिक आ सकती है। h rex tablet की वजह से नींद अधिक आना h rex tablet का एक सामान्य side effects है और h rex tablet को लेने वाले ज्यादातर व्यक्तियों में इस side effects को नोटिस किया गया है। अब हम डिस्कस करेंगे कि h rex tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। h rex tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्टर h rex 25 M G tablet को दिन में एक ही बार और शाम के समय लेने की सलाह देते हैं। h rex tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको h rex tablet को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए।
दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि h rex tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। किडनी फेलियर होने पर या किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर h rex tablet की डोज घटानी पड़ सकती है, इसलिए किडनी की बीमारी से पीड़ित व्यक्तियों को h rex tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। h rex tablet को दिन में लेने की वजह से नींद अधिक आ सकती है, इसलिए h rex tablet को शाम के समय लेना रिकमेंडेड होता है। h rex tablet के साथ आपको शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। h rex tablet को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए h rex tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को h rex tablet को डॉक्टर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका h rex tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।